हेलो फ्रेंड्स अगर आपने इस ड्रामी का पार्ट वन नहीं देखा तो आप सबसे पहले वो देख लें जिसका लिंक डिस्क्रप्शन और आई बटन में आपको मिल जाएगा और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो चैनल को सबस्क्राइब करें और साथी बेल आइकन को भी क्लिक करें जिससे मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको म काल देते हैं वो सबसे कहते हैं कि यहां से कोई भी शॉपिंग ना करे मिंगवे वहां आती है तो थोड़ पोड़ को देख कर गुस्से से बोलती है कि यहां क्या हो रहा है मैंने सुना है कि कोई मेरी जगा पर हंगामा कर रहा है उनका लीडर कहता है कि मिस हम यहां चीजें ख खबरदार कर रही हूं बेतर है कि तुम लोग चले जाओ यहां से इससे पहले कि मैं अपना आपा हो दूँ मिंगवे की धंकी काम नहीं करती उल्टा उसकी धंकी से वो लोग हसते हैं तो दूर खड़ा गुयें सोच रहा होता है कि ये बाद जाने बगेर इन से लड़ रही है ये खुद इन लोगों को लड़ने की दावत दे रही है उस पर हसने के बाद वो कहता है कि तुमने सिर्फ मुलाजमों का इस्तमाल नहीं किया तुम उनका पीछा भी करती हो तुमारा ये मौल बेकार है जल्द ही बंद हो जाएगा पर मिंगवे तो डौन है वो उनसे नहीं मुलाजम थे हमारी रिकुइस तो बड़ी सिंपल सी है अगर आप हमें निकालना चाहती है तो ठीक है लेकिन तुमें हमें इसका कॉंपन सेक्शन देना पड़ेगा मिंगवे हसती है और बोती है कि मैं तुम लोगों को कमपेंसेशन दूंगी कितने बेशरम लोगों तुम जो मुझसे कमपेंसेशन मांगते हो तुम मैंसे किसकी हिम्मत है ये कहने की क्या तुम लोगों ने अपना काम इमानदारी से किया क्या मैंने तुम पे कोई ज्याती की फिर वो हर एक की तरफ इशारा करके कहती है कि तुम तो वो हो ना जिसको हर वक्त अपने कस्टूमर्स के सामने चीके आती थी मिंगवे एक एक को अपनी गलती गिनवाती है कि तुम्हारे काम की टैमिंग 8 गंटे है लेकिन तुम साथ गंटे 59 मिंट तो गेम में गुजा देते हो और आखरी मिंट टॉलेट में जाके बैठ जाते हो क्या ये मज़ाख है और तुम तो सेहत मन लग रहे हो तुम्हे तो हर वक्त कभी पेट में दर्द कभी दान में दर्द होता था क्या तुम लोग बीमार हो, नहीं तुम लोग बीमार नहीं हो, बस नाटे करे हो ये कहते ही वो जारी होती है अपनी बेज्टी सुनकर वो लोग गुसे में आ जाते हैं और कहते हैं कि बंद करो अपनी बक्वास अगर आज तुमने हमें composition नहीं दिया तो हम तुम्हारी जिन्दे की मुश्कल बना देंगे हम तुम्हारी शॉप पर बात कर देंगे तुम बस खड़ी हो के तमाशा देखो गुयन सोच रहा होता है कि अगर ऐसा ही चलता रहा तो मुझे लगता है यहां हाता पाई शुरू हो जाएगी मिंगवे कहती है कि क्या मैं तुम्हारी इन धमकियों से डर जाओंगी मुझे तुम जैसे बेकार लोगों को पहले ही निकाल देना चाहिए था वो लोग गुसे में आते हैं और कहते हैं कि तुम्हारी हिमत कैसे ही हमारी बेस्ती करने की सब देखो यह यहां की CEO है यही है वज़ा महंगाई की तुम्हें अपना बेकार मॉल बंद करना होगा यह कहते ही वो अपने पानी की बोतल गुसे में फैंक देता है तो तबी वहां मिंगवे का जिम ट्रेनर आता है और कहता है कि चुप तुम लोगों को पता भी है तुम लोग क्या कर रहे हो वो लोग पूछते हैं कि तुम कौन हो ट्रेनर पूछता है कि तुम मेंसे इंचाश कौन है वो बोता है कि मैं क्या मसला है तो ट्रेनर प्यार से बोलता है कि आओ हम अकेल में बात करते हैं वो उसे साइट पर ले जाता है और कहता है कि मेरी बात सुनो अपने एर्दगिर्द के तमाम लोगों को देखो हमें किसी भी चीज से इन लोगों को परिशान नहीं करना चाहिए ठीक है सामान को इदर उदर फेकने से और तोड़ने से क्या होगा तुम लोगों का मसला फिर भी हल नहीं होगा आओ मैं तुम लोगों को अच्छी से चाएप लाता हूँ लेकिन वो लोग कुछ नहीं समझते और ट्रेनर को धका देकर उसे नीचे गिरा देते हैं और मिंगवे के पास जा कर पूछते हैं कि आज तुम हमें पैसे दोगी या नहीं मिंगवे कहती है कि तुम तीनों की हिमत कैसे भी मुझसे पैसे मागने की गुएन फिर से सोचता है कि ये बिगड़ी हुई लड़की इसको तो आग के शोलों में हाट डालने में मज़ा आता है वो लोग कहते हैं कि अगर वो उन्हें पैसे नहीं देगी तो वो इस जगा को जहन्नुम बना देंगे लेकि मिंगवे कहती है कि वो उन्हें एक रुप्या भी नहीं देगी उन्हें जो करना है कर ले मिंगवे से इनकार का सुनकर वो गुसे से उसे मारने ही वाले होते हैं तो गुएन हीरो बन कर आकर उसे बचाता है तो वही लोग गुएन को मारते है गुंडों से मुका खा कर वो उसका हाथ पकर कर वहां से उसे भगा कर ले जा रहा होता है तो बड़ी फिल्मी तरीके से मिंगवे सोचती है कि क्या ये वही रूमेंटिक फिलिंग्स नहीं है जैसा नोवल्स में बताया गया है तुमारे आने से मैं अपने होशो आवास खो बैटी हूँ अब कोई फरक नहीं पड़ता कि हम कहीं भी जाएं मैं तुम्हें बहुत पसंद करती हूँ गुंडों से बच कर बाहर आते हैं तो मिंगवे बोलती है तुम अच्छा खासा तेज भाग लेते हो तो तबी उसकी नजर गुयें की चोट पर पड़ती है तो उसकी चोट पर हाथ रखने ही वाली होती है तो गुयें कहता है चोट प्लीज मैडम तुमारी महरबानी होगी कि नेस टाइम मुझसे दूरी रहो मिंगवे बोलती है तुम फिर से मुझे मैडम बोल रहे हो तुम क्या कहना चाते हो कि मैं तुम्हारी नजर में काफी बड़ी हूँ हलाके यहां तुम मुझसे बड़े हो गुयें कहता है कि तुम हर किसी को देख कर बक्वास करने क्यों लग जाती हो मिंगवे बोलती है बक्वास क्या मतलब है तुमारा क्या मैं तुम्हें डॉग लगती हूँ गुयें कहता है मिस मिंगवे मैं तुम्हें एक और बार याद दिला देता हूँ कि आज जो तुम्हारा भीहेवर था बहुत ही खतरनाक था मिंगवे कहती है कि मैं प्रेजिडन्ट हूँ यहां की, कोई ऐसा नहीं है जिससे मैं डरूं। गुयेन कहता है कि अगर तुमने ऐसा दुबारा किया तो मैं नहीं होंगा वहां तुम्हें बचाने के लिए। मिंगवे कहती है कि तुम अपने आपको काबल समझते हो, तुम्हें पता भी है तुम अभी कितने लापरवा हो रहे हो, गुयेन कहता है लापरवा, अगर मैं लापरवा ना होता तो आज तुम मर चुकी होती, मिंगवे कहती है तो इसका मतलब तुम्हें मेरी फिकर है, तुम मान क्यों नहीं लेते कि तुम मुझे पसंद करते हो गुयन कहता है कि तुम्हें जो सोच नहें सोचो ये कहते ही वो वहां से चला जाता है वहीं खड़ा मिंगुए का ट्रेनर उनकी बाते सुन रहा होता है मिंगुए सोचती है ठीक है मैं तुम्हारी इस बहादुरी के खातर भूर जाओंगी कि पिछली बार तुमने मेरे साथ क्या किया था यूंकि तुम बहुत बहादुरो मेरे पास अब कोई रास्ता नहीं अगली बार मैं तुम से प्यार से बात करूंगी उन दोनों को साथ देखकर मिंगवे का ट्रेनर जो गिफ्ट लाया होता है वो गुसे से उस गिफ्ट को फैंकने ही वाला होता है लेकिन फैंकता नहीं और वहां से चला जाता है फिर हम देखते हैं कि गुई एन हैंडसम जो के टीचर भी होता है वो अपने book open करता है तो वहां एक letter होता है उस letter में लिखा होता है कि president ने आपको इस address पर बुलाया है वो हसकर उस letter को does mean में फैंक देता है मतलब ये के वो उस address पे नहीं जाना चाता next scene में मिंगवे अपने hero के इंतिजार में table सजाए बैठी होती है तो तभी कोई आ रहा होता है वो खुश होती है कि गूयन आया है वो उसे बोलती है कि चुप आहिस्ता हमें एक दूसरे को रिस्पेक्ट देनी चाहिए वो अपने दिल की बाते उसे बताती है फिर खाने और प्लेट्स की बाते करके बड़े प्यार से पीछे मुड़के देखती है तो वो गूयन नहीं बलके उसका मैनेजर होता है वो बिचारी उसे वहां दे कर शरम से पानी पानी हो जाती है तो तभी मैनेजर उसे बताता है कि गूयन अभी तक किलासिस दे रहा है वो आज नहीं आएगा तो CEO गुस्ते में टेबल पे हाथ मार के कहती है कि क्या और यहीं पर यह पार्ट एंड होता है नेक्स पार्ट देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक शेय करें और कॉमेंट में जरूर पताएं कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी